मौर्य युवा मंच द्वारा पिछले 25 सालों से क्रिकेट मैच का आयोजन किया जा रहा है। इसमें समाज की 16 टीमों ने भाग लिया, जो कि इंदौर के 10 क्षेत्रों से एकत्रित हुई है। आज अजय इलेवन और सुपर क्लब के बीच फाइनल मैच खेला जा रहा है, जिसमें अजय इलेवन ने पहले खेलते हुए 128 रन बनाए, जिसे सुपर क्लब ने आसानी से बनाते हुए खिताब अपने नाम किया है। मैच में जिन खिलाड़ियों ने भाग लिया उन्हें जमुना बाई धर्मशाला में 25 दिसंबर को मुख्य प्रोग्राम में सम्मानित किया जाएगा। इसमें समाज की कार्यकारिणी भाग लेगी। समाज के अध्यक्ष का कहना है, समाज को एकजुट करने का संगठन प्रयास कर रहा है ताकि समाज में एकजुटता बढ़े और खेल भावना से खेलकर समाज को आगे बढ़ाएं। समाज के अध्यक्ष ने बताया कि इस मंच द्वारा क्रिकेट के साथ बैडमिंटन, वॉलीबॉल और पारंपरिक कबड्डी जैसे खेल को भी खेलने के लिए प्रेरित करेगा। इससे समाज के युवा आगे बढ़ें और राष्ट्रीय स्तर तक जाकर समाज का नाम रोशन करें।
हमारा मौर्य युवा विचार मंच के नेतृत्व में ये क्रिकेट टूर्नामेंट पिछले 25 वर्षों से होता आ रहा है और इस बार भी 16 टीमों ने भाग लिया, जो इंदौर के सभी दसों क्षेत्रों से टीमें पधारी और बहुत ज़ोरदार यहाँ टूर्नामेंट हुआ। आज यहाँ फाइनल खेला जा रहा है, जिसमें जय इलेवन ने पहले बैटिंग करते हुए 128 रन का स्कोर खड़ा किया है और जो सुपर क्लब है अब उनको एक सौ उनतीस रन बनाकर इसको चेस करना है। इसी प्रकार से हम लोग यहाँ पे हमारे जमुनाबाई धर्मशाला में बैडमिंटन का और वॉलीबॉल का गेम भी करवा रहे हैं। 25 दिसंबर को जो हमारा मुख्य प्रोग्राम होगा उसमें ये सभी लोग सम्मानित किए जाएंगे और कम से कम यहाँ पे 500 लोग यहाँ मौजूद हैं और समा, समाज की जितनी भी कार्यकारिणियाँ हैं सभी के पदाधिकारी यहाँ मौजूद हैं और यहाँ पर समाज को एकजुट करने का संगठन प्रयास कर रहा है ताकि समाज में एकजुटता बढ़े और खेल के तरीके से भाईचारे की वजह से हम लोग इस कार्यक्रम को संपन्न कराते हैं। हम पिछले 25 वर्षों से इस प्रयास को निरंतर जारी रखे हुए हैं और बहुत ज़ोरदार आज का ये जो कार्यक्रम हो रहा है यहाँ बहुत ज़ोरदार, और आप देख रहे हैं यहाँ कितना समाज का जनसमूह यहाँ पे मौजूद है और लोगों ने बड़े उत्साह के साथ हम सभी लोग यहाँ मैच देखने आए हैं और हम हम समाज की तरफ से सभी जितने भी यहाँ सामाजिक बंधु मौजूद हैं उनको बधाई देते हैं।
युवा विचार मंच को मिथिलेश ने बधाई देते हुए कहा कि जब से उन्होंने पदभार संभाला है उन्होंने कबड्डी, वॉलीबॉल, बैडमिंटन और रस्सी कूद जैसे प्रोग्राम जोड़े हैं, जिससे कि आने वाली युवा पीढ़ी को खेलने के साथ साथ खेल भावना और समाज को एकजुट रखने का अच्छा उदाहरण मिले और यह सब मंच की प्रेरणा और सभी के साथ से ही पूरा हो पाया है।
समाज के एक युवा द्वारा क्रिकेट से संन्यास लेने पर उन्हें बधाई देते हुए कहा कि क्रिकेट से संन्यास ले लेना, लेकिन टीम के साथ हमेशा बने रहना, जिससे कि टीम और युवा साथियों को प्रेरणा मिलती रहे।
पहले तो मैं युवा विचार मंच के अध्यक्ष भाई मिथिलेश जी कप और कपिल जी सेक्रेटरी और उनकी पूरी टीम को बधाई देता हूँ कि इन्होंने जब से पदभार संभाला है समाज के अंदर, वास्तव में एक नई ऊंचाइयों की ओर ले गए हैं। उसमें अभी हमारे जो पुराने खेल थे लगभग सभी, उसमें उन्होंने अभी इस साल से कबड्डी को वॉलीबॉल, बैडमिंटन, रस्सी कूद ऐसे अन्य बहुत सारे प्रोग्राम जोड़े हैं जो आने वाली युवा पीढ़ी को बाहर लाने के लिए हैं। अभी तक केवल क्रिकेट ही यहाँ पर होता था और बाकी छोटे मोटे रंगोली आयोजन। तो सबसे पहले तो विधायी के पात्र हैं, फिर हमारे मुन्ना कप्तान के नाम से फेमस है ये पूरी समाज के अंदर, और इंदौर शहर को 10 वार्डों में बांटते हुए युवा विचार मंच ने जितने भी प्रतिभाशाली बच्चे, चाहे वो शिक्षा में हो, चाहे वो कोई भी उपाधि से सम्मानित किया जाता है, तो ये मंच की प्रेरणा है, मंच का साथ है। और सभी लोग हम शुभकामना देते हैं कि मुन्ना ये छोड़ दें, संन्यास ले लें, परंतु मैं ये निवेदन करूंगा, इन्होंने भी कहा है कि मैं टीम के साथ, मेरे नए युवाओं के साथ में ज़रूर जुड़ के इनको आगे बढ़ाने का प्रयास करूंगा। मैं।
समाज ने क्रीड़ा सचिव का उत्तरदायित्व अवनीत हार्डिया को दिया है। मिथिलेश अध्यक्ष हैं, उसकी और कपिल हार्डिया सचिव हैं और सहयोगी दीपेश वर्मा बैडमिंटन और वॉलीबॉल जैसे खेल को संचालित कर रहे हैं।
समाज का ये जो उत्तरदायित्व युवा विचार मंच ने मुझे दिया है, भाई मिथिलेश जी हार्डिया अध्यक्ष हैं उसके और कपिल जी हार्डिया सचिव हैं और मेरे सहयोगी एक अपने दीपेश जी वर्मा जो बैडमिंटन और ये अपने वॉलीबॉल और ये सब संचालित कर रहे हैं मेरे साथ में। हम सब लोग मिलकर समाज को एकत्रित करने के लिए और युवाओं को खेल से जोड़ने के लिए और फिजिकल एक्टिविटी हमारे समाज के युवाओं की बनी रहे, इसके लिए गतिविधि चलाते हैं और समाज इससे संगठित रहेगा। और मैं सोचता हूँ कि इस तरह की गतिविधियाँ सभी समाजों में होनी चाहिए ताकि देश को अच्छे खिलाड़ी मिलें और सब स्वस्थ रहें और देश की सेवा कर पाएँ अच्छे से।
तीनों गेम्स में कितने युवा जुड़े हुए हैं अभी आप लोगों से?
कुल मिलाकर इसमें 500 लोग जुड़े हुए हैं, महिला और पुरुष मिलाकर, बच्चे और बालिकाएं सब मिलाकर, और सभी लोग अच्छे उत्साह के साथ वो इसमें पार्टिसिपेट करते हैं और बहुत अच्छा खेल देखने को मिला है और कई सारी प्रतिभाएं निकली भी हैं। हमारे समाज में करीब राज्य स्तरीय खिलाड़ी भी सम्मिलित होते हैं समाज के, जो बाहर जाकर काफ़ी अच्छा प्रदर्शन करते हैं।
आपका नाम बता दें।
मैच के दौरान सीनियर खिलाड़ी मुन्ना हार्डिया ने क्रिकेट से संन्यास ले लिया। वह इंदौर डिवीजन के लिए भी खेल चुके हैं। वहीं महू में आईपीएस जैसी टीम को हराने वाले मुन्ना हार्डिया का कहना है, युवा खिलाड़ियों को मौका मिले, इसलिए संन्यास लेने के बाद भी टीम को जरूरत के समय साथ दूंगा।
हमने लेदर टीम से भी हम बहुत सारे मैच खेल चुके हैं और आईपीएस सरी की टीम को हमने मऊ ग्राउंड पे भी हराया था और हमारे जो भी खिलाड़ी हैं, कोई भी पैसे वाला धनबल नहीं है। सब कोई पान पान की दुकान चलाता है, कोई क्या क्या काम करता है, उस आधार पर हमने टीम बनाई थी और आज मेरे को खेलते खेलते तीस साल हो गए हैं। और तीस साल अब पचास साल के ऊपर हो गया हूँ तो अब मैंने सोचा कि टीम को और बच्चों को बढ़ाया जाए आगे। यही निर्णय लिया है मैंने संन्यास के लिए।